भारत एक अकेला ऐसा देश बन चुका है जहां जज राजनीति कर रहे हैं, डॉक्टर कॉमेडी कर रहे हैं, कॉमेडियन पत्रकारिता कर रहे हैं और पत्रकार दलाली कर रहे हैं। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता। स्वागत है आपका SPN9news में। दर्शकों, आपको बता दें कि लगातार पत्रकारों को घेरा जाता है, लगातार जो है तमाम लोगों को घेरा जाता है कि आज की मीडिया godi media क्यों हो गई है। लेकिन सवाल ये उठता है कि आखिर क्यों आज के पत्रकार सच को दिखाने में पीछे भागते हैं। दर्शकों, आपको याद होगा कि लगातार अडानी का मामला, बीबीसी का मामला, यहाँ पर मनीष सिसोदिया का मामला, शिक्षा व्यवस्था का मामला, रोजगार का मामला और तमाम ऐसे मुद्दे जो जमीनी स्तर से जुड़े होते हैं, जिन्हें हम रोटी, कपड़ा और मकान का मुद्दा भी कहते हैं। और लगातार इन मुद्दों से कहीं ना कहीं आज की मीडिया भागती रहती है। क्यों आखिर इन मीडिया कर्मियों को जो है तमाम ये खबरें नहीं दिखाते हैं, ये बड़ा सवाल है। दर्शकों, आपको याद होगा कि राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा की। भारत जोड़ो यात्रा करने के बाद आपको ये भी पता होगा कि कितनी डिबेट भारत जोड़ो यात्रा पर की गई। आप गिनतियां कर सकते हैं उंगलियों पर, एक दो तीन, यानी कि एक भी नहीं। राहुल गांधी लगातार कहते रहते हैं कि लगातार देखा जाए तो लोकतंत्र में विपक्ष की उपस्थिति होना लोकतंत्र को खूबसूरत बनाता है और लोकतंत्र की खूबसूरत खूबसूरती उसी में है जब दोनों पल्ले समान हो, यानी कि पक्ष और विपक्ष दोनों अपनी भूमिका अहम निभा रहे हों। लेकिन लगातार देखा जाए तो आज की डिबेट सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ बागेश्वर धाम पर रह गई हैं, बाबाओं तक सीमित रह गई हैं। वहीं देखा जाए तो लगातार पत्रकार सिर्फ और सिर्फ सत्ता पक्ष को दिखाते रहते हैं, ये आरोप लगातार पत्रकारों पर लगते हैं। एक तरफ देखा जाए तो मीडिया को लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहा जाता है, तो दूसरी तरफ देखा जाए तो आज लोकतंत्र का चौथा स्तंभ गोदी हो गया है, ये रवीश कुमार भी कहते हैं। भारत एक कृषि प्रधान देश कहा जाता था, लेकिन आज लगातार देखा जाए तो भारत को ठग प्रधान देश कहा जाने लगा है। क्यों? क्योंकि ठगी के मामले एक के बाद एक बढ़ते चले जा रहे हैं। हम महज यहाँ पर बात कर रहे हैं पत्रकारिता को लेकर कि आज की पत्रकारिता क्यों बदल गई है, आखिर क्यों निष्पक्ष पत्रता, पत्रकारिता की दास्तान जो है खत्म की जा रही है, आखिर क्यों यहाँ पर गोदी पत्रकार सच को दिखना, दिखाने में टकराते हैं और क्यों यहाँ पर जो है विपक्ष की आवाज़ को दबाते हैं। संजय सिंह अपनी आवाज़ उठा रहे हैं, पवन खेड़ा अपनी आवाज़ उठा रहे हैं, तमाम जो विपक्ष की पार्टियां हैं उनके नेता हैं आवाज़ उठाते रहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं देखा जाता है कि हमारे पत्रकार भी मूक दर्शक बने हैं, सत्ता पक्ष को दिखाते हैं, देश के प्रधानमंत्री को 24 घंटे दिखाते हैं जैसा कि राहुल गांधी कहते हैं। लेकिन देखना ये होगा कि आने वाले समय में अगर सत्ता बदलती है, सरकार बदलती है, तो क्या पत्रकारिता भी बदलेगी। आज के लिए सिर्फ इतना ही। देखते रहिए SPN9news।